Welcome everyone to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. OIL india limited की तरफ से recruitment निकल करके आ रही है फॉर 2021। यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन वैकेंसी है, आपको सैलरी प्रोवाइड करने जा रहे हैं one lakh twenty thousand per month. Yes, यहाँ पर फ्रेशर्स एलिजिबल है, यस यहाँ पर बी टेक वाले एलिजिबल है, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो उस केस में आपकी सैलरी बढ़ जाएगी और आपकी सैलरी बन जाएगी one lakh fifty thousand per month. देखो यार, सैलरी इतनी ज़्यादा है तो सीटें थोड़ी कम होगी, बट जिनके पास क्वालिटी है तो वो एग्जाम क्लियर कर जाएंगे और जॉब हासिल करेंगे। ठीक है, तो चलिए डिटेल, uh, पीडीएफ के बारे में बात करते हैं, कैसे अप्लाई करना है, कौन से ब्रांच एलिजिबल है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है और एप्लीकेशन फीस क्या होगी। ठीक है, तो सबसे पहले आपका जो काम होगा वो आसाम में होगा और मिनिमम आपको तीन साल इस कंपनी को देने हैं। अगर आपको एक्सटेंड करना है वो भी कर सकते हो, तो यहाँ पर कोई टेम्पररी बेसिस पर जॉब नहीं है, अच्छी खासी आपकी जॉब रहने वाली है। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखना, सबसे पहले एक्सपीरियंस वालों के लिए पोजीशंस निकल करके आ रहा है। सुपर इंटेंडिंग इंजीनियर ड्रिलिंग वालों के लिए एक ही वैकेंसी है, सैलरी आपकी eighty thousand per month in hand होगी प्लस अलाउंसेस, तो टोटल आपका वन लाख फिफ्टी थाउजेंड बन जाएगा। कुछ बच्चे सोच रहे हैं सर आपको कैसे मालूम वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, पीडीएफ में एक जगह मेंशन किया गया है, टोटल में वो लास्ट में आपको बता दूंगा। तो फिलहाल यहाँ पर फोकस करना, अपर एज लिमिट 37 ईयर्स आपकी रहनी चाहिए, बैचलर्स डिग्री इन आप, uh, bachelors degree in any of, uh, the branch आप एलिजिबल हो, और यहाँ पर मिनिमम आपका 65% मार्क्स होना चाहिए और पोस्ट क्वालिफिकेशन में आपकी एक्सपीरियंस तीन साल की रहनी चाहिए, तो एक्सपीरियंस वालों के लिए। तो यहाँ पर हमारी मेजॉरिटी जो स्टूडेंट्स है वो फ्रेशर्स है, तो फ्रेशर्स पर सीधा चले जाते हैं। देखो यार, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो ये नेक्स्ट पोस्ट आपके लिए भी है, जहाँ पर तीन वैकेंसी है और सेम आपका वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का पे रहने वाला है पर मंथ। और इस प्रकार से आप देख सकते हो, अगर bachelors degree in environmental engineering है आप एलिजिबल हो, अगर वो नहीं है तो बैचलर्स के साथ मास्टर्स होना चाहिए तब आप एलिजिबल हो। तो यहाँ पर बताया गया है कि तीन साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। ठीक है, तो अब फ्रेशर्स के लिए बात कर ले, आप नीचे जाना, देखो यार एक्सपीरियंस वालों के लिए काफी बढ़िया वैकेंसी है। आप सीनियर सिक्योरिटी ऑफिसर, यहाँ पर अगर आपके पास मिनिमम टू इयर्स का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हो। ग्रेड पे आपका बी का होगा, यानी सिक्सटी थाउजेंड प्लस अलाउंसेस, तो आपकी टोटल सैलरी बन जाती है one lakh twenty thousand per month. ठीक है, तो यहाँ पर आप एलिजिबल हो। अगर आप ध्यान से देखो तो आप फ्रेशर्स के लिए बात करते हैं, सीनियर ऑफिसर इलेक्ट्रिकल छह वैकेंसी है, यहाँ पर सैलरी आपकी one lakh twenty thousand per month रहने वाली है। यहाँ पर अपर एज लिमिट 27 ईयर्स होनी चाहिए, बट ओबीसी एनसीएल के लिए अपर एज लिमिट 30 है और एससी वालों के लिए अपर एज लिमिट 32 है। कौन एलिजिबल है? अगर आपके पास चार साल का बैचलर्स डिग्री है इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आप एलिजिबल हो विथ मिनिमम 65% मार्क्स, ये कंपलसरी है, एक्सक्लूडिंग ऑल this branches. तो ये ब्रांचेस एलिजिबल नहीं है, क्योंकि नेक्स्ट पोजीशन में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के बारे में बात की गई है, जहां पर दो वैकेंसी है, अगेन सैलरी सेम है एज अबाव, यहां पर 27 अपर एज लिमिट रखी गई है और यहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन।
वाले एलिजिबल है विथ मिनिमम 65% मार्क्स, और ये सब ब्रांचेस को इंक्लूड नहीं किया गया है। ऑब्वियसली बात है, आगे जो रिमेनिंग ब्रांचेस है ना, इनकी अलग से वैकेंसी निकली हुई है, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। जैसे अगर आगे बढ़े तो यहाँ पर आप देख सकते हो सीनियर ऑफिसर मैकेनिकल 10 वैकेंसी निकली हुई है। यहाँ पर अगेन पे स्केल आपका one lakh twenty thousand per month का रहने वाला है और अपर एज लिमिट 27 ईयर्स है फॉर अनरिजर्व ईडब्ल्यूएस। बट अगर ओबीसी एनसीएल हो तो अपर एज लिमिट 30 है, एससी एसटी वालों के लिए रिलैक्सेशन है, 32 अपर एज लिमिट रह-, रहने वाली है। और यहाँ पर bachelors degree in mechanical engineering वाले एलिजिबल है with minimum 65% marks excluding all this branches, तो बेचारे ये ब्रांचेस तो एलिजिबल नहीं है। ठीक है, अगर आप आगे बात करो तो यहाँ पर सीनियर ऑफिसर जियोफिजिक्स, यहाँ पर आप देख सकते हो PG in geophysics, applied geophysics, exploration geophysics वाले एलिजिबल है। सेम आपका ग्रेड पे बी का होने वाला है एज अबाव। और लास्ट में सीनियर ऑफिसर इंस्ट्रूमेंटेशन, जैसे मैंने अभी अभी कहा था कि इनकी अलग से है, तो दो वैकेंसी निकल करके आ रही है, ग्रेड पे बी का होने वाला है, अपर एज लिमिट 27 ईयर्स रखी गई है। और यहाँ पर कौन एलिजिबल है, बैचलर्स डिग्री 4 साल का, instrumentation engineering with minimum 65% marks excluding all this other branches. ठीक है जी, तो ये थी आपकी वैकेंसी और सैलरी स्ट्रक्चर। सैलरी पर वापस से आएंगे, डिटेल में बात करेंगे। जैसे अगर आगे बढ़े तो काफ़ी अच्छी अच्छी बातें आराम से, मतलब सारा इनमें लिखा गया है। एक्सपीरियंस है तो ऐसे छुपाया नहीं गया है। देखो यार 3 साल का कहाँ कहाँ पर एक्सपीरियंस चाहिए, जिनकी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड वो पे था उनको बताया गया है। इस प्रकार से आपकी एक्सपीरियंस होनी चाहिए, है ना, ग्रेड सी वाले सैलरी स्ट्रक्चर के लिए। ठीक है जी, चलो आगे बात करते हैं और यहाँ पर डिस्कस करेंगे पे एंड अलाउंस के अलाउंसेस के बारे में। देखो जिनकी ग्रेड बी की सैलरी थी तो 60,000 पर मंथ आपका बेसिक पे होगा, प्लस उसके ऊपर अलाउंसेस होगा। इसके लिए approximate total emoluments in grade C, B and A at minimum of scale will be, minimum कह रहा हूँ ये, ठीक है, इसके ऊपर भी जा सकता है। तो ग्रेड बी वालों के लिए 1,20,000 पर मंथ होने वाला है। अब खुश, अब तसल्ली मिल चुकी है। तो अब एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करते हैं। तो जनरल या ओबीसी वालों के लिए एप्लीकेशन फीस है 500 प्लस जीएसटी और बाकी कैटेगरीज के लिए निल, कोई फीस पे नहीं करना है, तो अच्छी बात है यहाँ पर। अब सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करें तो सीधा हम फ्रेशर्स वालों के लिए बात करते हैं, एक्सपीरियंस वाले अपना पढ़ सकते हैं। पीडीएफ की लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, तो एक्सपीरियंस वाले बच्चे ध्यान से सुन लेना। अगर आप ग्रेड बी की सैलरी के लिए अप्लाई कर रहे हो यानी उन पोजिशन के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उस केस में आपके पास दो फेसेस का टेस्ट होने वाला है। पहले फेज में आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, 100 मार्क्स का होने वाला है और क्वालिफाइंग मार्क्स इस प्रकार है कैटेगरी वाइज। और फेज 2 में आपका ग्रुप डिस्कशन हो सकता है या फिर ग्रुप टास्क हो सकता है जिसकी 30 मार्क्स वेटेज दी गई है, और फिर पर्सनल इंटरव्यू होगा जिसकी 10 मार्क्स का वेटेज दिया गया है। ठीक है, तो इस प्रकार से ये तीनों एग्जाम देने के बाद जो रिजल्ट आएगा उस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो चलो आगे बात करते हैं। यहाँ पर बाकी पोजीशंस के लिए आप देख ही सकते हो। ओके, तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है फिजिकल फिटनेस टेस्ट भी होगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी स्टूडेंट्स को पता नहीं होता, ये भी एक टेस्ट होता है, इसमें भी आपको क्वालिफाई करना होता है।
Uh, उसके बाद सर्विस बॉन्ड के बारे में क्लियरली मेंशन किया गया है that minimum आपको तीन साल तो बिताना है इस कंपनी के साथ, अगर एक्सटेंड करना है उसके बाद तो कर सकते हो, नहीं करना है तो छोड़ सकते हो, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं जनरल इन्फॉर्मेशन। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, इंडियन सिटीजन होना चाहिए, है ना। नो मैनुअल या paper application will be entertain, एक नॉर्मल सा यहाँ पर दिया गया है जिसमें कोई स्पेसिफिक बात नहीं है। चलो आगे बात करते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है, ऐसे कोई स्पेसिफिक क्राइटेरिया नहीं है कि सिर्फ आसाम वाले ही एलिजिबल है, ऐसा कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया है। सो इसका भी आपको नोट करना है। बच्चे कभी-कभी पूछ लेते हैं, जैसे प्रीवियस वीडियो में पूछ लिया था कि सर वो, वो यूपी के लिए है स्पेसिफिक या ऑल इंडिया है, तो वो ऑल इंडिया थी प्रीवियस वाली वीडियो भी। तो यहाँ पर आप डिटेल में पढ़ लेना अगर आपको तसल्ली चाहिए तो, पूरा पीडीएफ मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया ही है। ओके, अब बात करते हैं how to apply, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो लास्ट डेट जो रहने वाली है वो है टेंथ अक्टूबर, तो फिफ्टींथ सितंबर से स्टार्ट हो गया है, तो अभी आप जा करके भर सकते हो। ये लिंक है, क्लिकेबल है, क्लिक करोगे तो ओपन हो जाएगी और स्टेप बाय स्टेप आपको भरना है, जहां पर उन्होंने स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस भी दिया है। स्टेप वन साइनिंग, रजिस्ट्रेशन, कैसे कैसे अप्लाई करना है सबके बारे में बताया है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं। फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों स्टेप के बारे में बताया है, सो जा करके आप भर सकते हो। That's it for today, I hope you enjoyed the video. अगर वीडियो पसंद आती है तो जरूर से लाइक करना, शेयर करना दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम सभी ग्रुप्स में, ताकि उन बच्चों की मदद हो जाए जो बेचारे कहते हैं हम टायर टू टायर थ्री कॉलेज से बिलोंग करते हैं, हमारे यहाँ पर तो जॉब ही नहीं मिलती। एटलीस्ट उनकी मदद हो जाए, एटलीस्ट उनको पता रहे कि यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है, बेचारे तक अपॉर्चुनिटी की लिंक्स पहुंचती नहीं। तो एक बार जरूर से शेयर करना। बस यही मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आप करोगे या नहीं, कॉमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, up till then take care, bye bye for now.